दोस्तो जैसे आप ये मंतर देख रहे हो तो आपने इस मंतर का जाप 301 वार करना है अभी आपने ये जम मंतर का जाप करना है जैसा आपको सही लगता है अगर जल्दी वश में करना है उसको तो आप अभी कर सकते हो अगर आपने रात के समय आपने उसको वश में करना है तो आप रात के समय इस मंतर को बोल के सो जाना है पती पतनी में अनवन का रहना या आपका प्यार छोड़ के गया है या अपने प्यार को अपनाना है या अपने प्यार को बापिस पाना चाहते हो जो किसी और के साथ है या वो किसी और के साथ साधी कर चुकी है अगर उसको अपन इकुन्जावार इस मंत्र का जाब आपने naa जैसे उसका नाम मैने लिखा है Nisha Kriis Bhoom तो आपने इसी मंत्र का जाब करना है क्योंकि सीम्भग इसलिए लिखा Pat SM आप जिस किसी को भी बश में करोगे तो आपका वो बश में होके आप उसके साथ जो मर्जी कर सकते हो ठीक दस्तों वो आपको छोड़के कभी नहीं जाएगी तो जैसे मैंने आपको बताया नीशा क्री संभोगम तो आपने भी इसी तरह से ये मंतर तिनसो इकुंजा वार का जाप करना है और जिस किसी को भी अपने बश में करना है वो बश में पूरा अद्धे घंटे के अंदर अंदर वो आपके बश में होगा सिंपल सा तोटका है दोस्तों अगर आपको इस तोटकी की जानकारी पता नहीं चलेगी तो स्क्रीन के साइड में दी गए नमबर पर आप हमें संपरक करें हम आपको पूरी जानकारी देंगे ठीक है दोस्तों तो ये था तोटका धन्यवाद जयमाता दी